है आप सब्सक्राइब करें वेल्कम बैट टू माई चैनल आज की ब्लॉग के शुरवाद हो रही है पूरी बनाते हुए और आज बसंद पंचिमी आप सभी को मेरी तरफ से बसंद पंचिमी की देड़ सारे शुब कामना है और बस यहां पर पूरिया बन लिया है कल आप भी म सब्सक्राइब करें तो आप सब कैसे बसंद पंचिमी बनाते हैं कमेंट करके जरूर बताना और चली मिलते हैं आप से बात में तो चलिए खाना हमारा बन चुका है और मैंने आज बनाई थी पूरिया पकोड़ी और सबजी बनाई थी आलू की बनाई थी सुकी सबजी तो यहां पर आलू में नहीं चड़ाऊंगी और पूरिया और पकोड़ी सबसे पहले अपने पित्रों को बहुग लगाएंगी और हम लोगों में ऐसी होता है कोई भी जोहर बनता है तो सबसे पहले अपने पित्रों को बहुग लगता है उसके बाद ही हम खाना सुरू करते हैं तो चलिए मैंने दियावाती कर ली है यहाँ पर और husband भी चले गई है office दियावाती करने के बाद मैं लग गई हूं अपने कामों में आज मैंने morning में सबसे पहले नहाया था और नहाने के बाद ही आज की काम सुरू हो रहे हैं और time तो मैं सारे काम निप्टाने के बाद ही नहा तो अपने काम सुरू कर लेते हैं, यहां पर देख सकते हैं, पुरे घर का क्या हाल है, बैड मेरा पुला फैल रखा है, और कल रात घर में छोटी सी पार्टी भी थी, क्योंकि बेटी का बर्डे था, और बर्डे के बाद होई जाता है, हमें सोने में रात को इतना ज्यादा ल दिवरानी कर रही थी जाड़कोचा, तो इसी तरीके से मिल जूल के काम कर लेते हैं, तो जल्दी से हमारे काम निपड़ जाते हैं, और आज के व्लॉग में बहुत अलग सी चीज है, जो आप देखोगे, तो आप लोगों को बहुत हसी भी आएगी, आज का पुरा circles के का मैं चुपटी मिली मैं चुपटी में चीजा आप वृ को कि झाप में काम काल के sociology बढ़ा क्यों से हमारे से विच्आ और Tao को आप देखोगे डूर्ष ऑना। तो चलिए क्या कर सकते हैं अब इस वीडियो को डालना भी जरूरी था ऐसा नहीं है कि मैं वीडियो को ना डालूँ और तो अब अपने यह देखे हैं पर हैपी बर्डे का नेम लगा रखा था नेम जो यह आते हैं वैलोंस ट्रैप में और यह मैंने लगा रखे थे सारे हवा निकालना इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है अब एक एक करगी इनके हवा निकालूंगी और फिर इनको समाल दूंगी किसी अच्छी जोगा पर क्यूंकि किसी का भी बर्डे होता है तो यह सही रहता है पूरा दिवार भी भर इसी लगती है और बहुत जरू में रहेगा तो बच्चे सारे फाड के रख देंगे और इनकी इयर इनको बल्यून समझ के वो फोड़ ना दे कहीं इस वे ऐसे थोड़ा सा ड़ लगता है और यहाँ पर देवरानी कर रही है ज़ाड़ो घर में पूरी लग चुका है और अब देवरानी कर रही है पो तो बिट्टू की क्लास भी चल दी थी उसको भी देखना होता है सारे काम देखने होता है मौर्निंग के टाइम पर तो जब तक मैंने और काम करे यहाँ पर देवरानी ने ज़ाड़ो पोचा कर दिया था और इसी तरीके से हम लोग मिलजुल के काम कर लेते हैं जब देवरा क्लास भी देखनी होती है वीज-वीज में मुझे तो उसकी क्लास भी ले रहे हैं साथ में और साथ में बाकी की काम भी में निटा दी जाओंगी आज तहरत दुन में बहुत दिनों बाद आ रही है धूप तो अभी पूरिया खा रही है पूरिया खा के थोड़ा सा मन हो जाते है ना कुछ इस्पैसी सा खाने का तो मैं कुछ बनाने का सोच रही हूं औरेंज रखे हुए हैं घर पर तो पहले जो हम गाओं में खाते थे कुछ अच्छा सा नमक वगरा डालके आप लोग देखना कितना टेस्टी लगता है देखने से यह आपका मन हो जाएगा खाने का तो चलिए औरेंज रखे हैं तो मैं बना लेती हूं जल्दी से और यहां पर मैंने ले लिए हैं दो कीनू यह मार्किट वाले कीनू है तो इनका स्वार वैसे इतना खटा नहीं होता है जो हमारे गाओं में होते हैं उनको हम बोलते हैं मालते तो उनका टेस्ट बहुत अच्छा होता है उनमें थोड़ा सा खटा पन भी होता है तो उनको ख मेरी किसे छोटे-छोटे पीसिस कर लेंगे एक बाउल में और बहुत ज्यादा नहीं बना रही मैं दोगी कीनू के बना रही थी क्योंकि बच्चे मेरे खाते नहीं है तो हम दोनों ही खाएंगे मैं और मेरी देवरानी और यह है गाउं का नमक जो मम्मी जी ने गाउं से पीस बहुत खत्म होई चुका है तो अलमोष्ट थोड़ा से बच्चा हुआ है और अगर घर जाना हुआ तो फिर से लेके आएंगे बहुत सारा नमक पीस के तो इसमें नमक मैने डाल दिया है बहुत सारा क्योंकि थोड़ा से सपैसी खाना ज्यादा अच्छा लगता है ऐसी ची तो देखें किस तरीक से में बना रही है। अच्छा लग रहा है। मुह में पानी आ रहा होगा आपका पक्का और देखें कितना अच्छा लग रहा है। तो यह बन के बिलकुर तैयार है और इसको बाहर धूप में बैटके अब हम इंजोई करेंगे। मज़ा आने वाला है एक तम खाके इसको। गुड इवनिंग एवरिवान यह है इवनिंग का टाइम। और यहां पर देखें आप भार का मौसम फिरसे खराब होने लग गैा है। और दिन में इतनी अच्छी दूर्ती और फिर देखें को क्या हाल हो गया पिर से एकदम काले बादल लग गए हैं और लग रहा है फिर से बारिस आएगी बारिस ने तो इतना ज़ादा परिसान कर दिया बस बहुत ज़ादा मन भर गया बारिस से अब तो लग रहा है बस जल्दِ से गरμीा आ जाए और हम अराम से बैठें स्वैटर पहन पहन के परिसा आज मैंने बहुत ज़्यादा कपड़े वाश करे थे तो इनकी तैय लगा लेते हैं क्योंकि आज मुझे मिल गई है कीचन से छुटी देवरानी यहां आई हुए है तो देवरानी बना रही है डिनर और सब्जी रोटी दोनों चीज़े वहीं बना रही है और यहां पर मैंने तब तक कपड़े फोल कर लिए और दिया बाती वेगरा कर लिया था और देवरानी ने सब्जी चड़ा रही है एक साथ दूसरी साथ बना रही है गर्मा गर्म रोटी तो इसी के साथ ही अपना आज का ब्लॉग भी मैंन करूंगी होफुली आप सबको आज का वीडियो पसं झाल कर दो कि और दोप्रें दोटी आज साथ पसंगी है आज कर मैंने कर दोटी आज कर दोटी हैek कर दोटी करूंगी है